Friends welcome back to my channel learn kitchen gardening with Utsav with Utsav. Friends इस प्यारे से फूल के साथ स्वागत है आपका। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर में या कि अभी या जो भी मंथ चल रहा है, उसमें आप कौन कौन से अभी वेजिटेबल्स को ग्रो कर सकते हैं और ठंड अभी जा रही है या फिर अभी कौन सी सब्ज़ी उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज पूरे डिटेल इसी टॉपिक पे हम बात करेंगे। देखिए फ्रेंड्स मिनिएचर वाला गेंदा कितना प्यारा लग रहा है, बहुत सुंदर खिला है। फ्रेंड्स आइए तो वीडियो को स्टार्ट करते बिना देर किए। हमेशा की तरह आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक हमारे channel learn kitchen gardening with Utsav को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आपको आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। सो फ्रेंड्स आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स गेंदे तो अभी आप प्लांट्स नर्सरी से लेके लगा ही सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और अभी आप लोग फ्रेंड्स पालक की सीड सोइंग करते हैं, अभी पालक मार्च तक पूरा ग्रो होगा, तीन महीना लगभग। तो ये देखिए पालक ये हमारा लगा हुआ है, बड़ा हो रहा है धीरे धीरे। इसमें क्या है फ्रेंड्स, खाद की अभी थोड़ी कमी पड़ गई है, टाइम ना होने की वजह से हम खाद लेने नहीं जा पा रहे हैं। मूली को आप उगा सकते हैं। ये देखिए ये लाल भाजी लगी हुई है, बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाली ये सभी वेजिटेबल्स हैं, इनको आप अभी भी आराम से उगा सकते हैं। फ्रेंड्स फूल गोभी भी लगा सकते हैं, लेकिन फिर मार्च तक होगी फ्लावरिंग फ्रूटिंग। तो फ्रेंड्स अभी आप लोग इसकी पौध अगर मिल जाए आपको तो आप पौध ले लें, वरना तो फिर इस बार रहने दें, अगली साल उगाएंगे फूल गोभी। देखिए हमारी फूल गोभी है अभी अभी लाल भाजी हार्वेस्ट करी थी, फिर से हार्वेस्ट शायद नहीं होगी। तो एक बात आप लोग ध्यान रखें फ्रेंड्स, लाल भाजी नीचे से गल जाती है, इसको एक ही बार हार्वेस्ट करें बस, एक ही बार में जितनी हार्वेस्टिंग होगी समझ समझिए, फिर आप लोग दोबारा से ग्रो करने के चक्कर में मत रहिए, बहुत टाइम भी लग रहा है। तो ये देखें ये हम ऐसे निकाल दे रहे हैं। अब आज तो पूरे फ्रेंड्स छत की सफाई कर दी है, तो इसको अब हम लोग कल ही देखेंगे क्या करना है। इसको तो कंपोस्ट में ही डाल देंगे या फिर किसी प्लांट के नीचे दबा देंगे ऐसे मिट्टी, बस सिंपली ऐसे करके काम चलता रहता है। ये देखिए पूरा गार्डन आज ही साफ़ किया, पूरा अच्छा साफ सा लग रहा है ना। अभी आप लोग आलू बड़े आसानी से मार्च तक लगा सकते हैं। देखिए हमारा आलू है, ये बोरी में लगा हुआ है फ्रेंड्स। इसमें देखिए इधर से कई आलू नीचे नीचे सेट हो गए हैं, ऐसे दबाने पर भी पता चल रहा है। और फ्रेंड्स एक आलू ये देखिए इधर से ये बाहर भी निकल रहा है, ये देखें ऐसे इसमें पता चल जाता है ना कितने लगे हुए हैं, और इधर से एक ही बाहर निकल रहा है। तो अभी आप आलू को आसानी से उगा सकते हैं। देखिए बहुत ही अच्छे आलू अभी ग्रो हो रहे हैं, ये आलू लगा हुआ है ना। तो एक समझिए समझ लीजिए आप, ये वीडियो एक ओवरव्यू भी है और साथ ही साथ वेजिटेबल्स ग्रो करने के टिप्स भी है। इस तरफ देखेंगे तो इस तरफ भी गोभी लगी हुई है, मूली अभी आप बहुत आसानी से भाजी के तौर पर भी लगा सकते हैं और फिर उसको हार्वेस्ट करने के तौर पर भी लगा सकते हैं। तो ये लाल भाजी लगी हुई है। इधर ये वापस वही बहुत अच्छे गेंदे। टमाटर की पौध अगर आपको मिल जाए तो टमाटर की पौध लेके आप लोग उगा सकते हैं। कि आज ही हमने तीन चार टमाटर हार्वेस्ट की। फ्रेंड्स, इस बार टमाटर ने इतना अच्छा साइज़ दिया है। हाँ थोड़ा सा गेंदों की वजह से पौधे कम हो गए, नहीं तो बोरियों में और अच्छी फ्रूटिंग होती फ्रेंड्स। जब इतने इतने से पॉट्स में बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है, देखिए आप, इधर का दिखाना हम आपको भूल गए। ये देखिए कितना बड़ा बड़ा साइज़ आया, बहुत सारे पंद्रह बीस टमाटर इससे हार्वेस्ट हो चुके हैं और लगे हुए हैं अभी। तो फ्रेंड्स, बोरी में लगाएँ, बड़े बड़े कंटेनर में लगाएँगे तो उतनी ज़्यादा आपकी फ्रूटिंग भी बढ़ जाती है, जो भी चीज़ हो। फिर उसके बाद ये देखें आप, ये गोभी का प्लांट एक इसमें लगा हुआ और ये उसमें लगा हुआ और एक इसमें लगा हुआ, तीनों को साथ में सेम डे पर सेम टाइम पंद्रह मिनट के अंदर तीनों को लगाया था। और देखें सबसे ज़्यादा कौन सा बड़ा है। ये वाला थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, इसका पॉट ज़्यादा बड़ा है, उस वो थोड़ा सा छोटा है। और ये तो आप देख ही सकते हैं, ये बोरी में लगा हुआ है फ्रेंड्स, वेस्ट में, ये कितनी बढ़िया ग्रो हो रहा है। और ये ग्रो बैग वाला भी आपको हम अपडेट देते हैं गोभी का। तो ये देखिए इसमें ये फूल बनने लगा है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा फूल डेवलप हो रहा है, अच्छा बड़ा फूल आएगा इसमें, इतना बड़ा अच्छा, क्योंकि बहुत अच्छी हमने खाद पानी भी दिया है इसको और समय समय पर इस पर केयर भी आपको टिप्स share भी करी हैं। तो ये देखें, ये गोभी का अपडेट है, उसमें कब तक आता भी ये नहीं पता। टमाटर का अपडेट तो आपको दिखाई चुके, बहुत अच्छे फ्रेंड्स हार्वेस्ट हुए। आप लोग भी अभी भी पौध मिल जाए तो आप उगा सकते हैं। हमने ये पौध लगाई हुई थी, ये जो कि अब बड़ी हो रही है धीरे धीरे। देखें साथ ही साथ यहाँ पर देखें मूली लगी हुई है, कितनी बढ़िया ग्रो हो रही है। अभी भी आप लोग आसानी से ग्रो कर सकते हैं। देखिए इसका साइज़ कितना अच्छा आया, मोटी हो रही है धीरे धीरे नीचे से, ये देखिए आप। तो ये मूली लगी हुई है, इसके साथ अभी आप लोग भाजी के तौर पर भी आसानी से उगा सकते हैं, है ना। ये देखिए इधर पर मूली लगी हुई है, ये वाली मूली अच्छी थोड़ी सी बड़ी हो रही है। तो फ्रेंड्स बस दस दिन के अंदर ये वाली सभी हार्वेस्ट हो जाएंगी। ये कुछ टमाटर हैं जो कि गेंदे के वजह से पिछड़ गए, छोटे छोटे सही इस बार <laughs> ठीक है, क्या कर सकते हैं। तो ये टमाटर का अपडेट है। तो इस बार टमाटर ज़्यादा तो प्लांट नहीं थे, लेकिन जितने थे उनने बहुत अच्छा साइज़ दिया है। तो फ्रेंड्स ये सब कमाल होता है खाद का। एक इधर पे आपको प्लांट दिखता था जिसमें बहुत बड़े टमाटर <coughs> टमाटर थे, तो वो भी आज हमने निकाल दिए हार्वेस्ट करके। फ्रेंड्स टमाटर में जैसे एक बार जितने फ्रूट बन के हार्वेस्ट हो जाते हैं ना, जैसे ही देखें हम इसमें क्या देख रहे हैं, फिर से कुछ फ्लावर्स आए, फिर से ये फ्रूट बने। तो फ्रेंड्स इनको पकने में भी बहुत समय लग जाएगा, तो एक महीने तक ये पॉट अपन को इंगेज रखना पड़ेगा। तो उस वजह से हम देखेंगे जितनी जल्दी ये सब हार्वेस्ट होंगे उतनी जल्दी करते हैं। ये इसमें एक टमाटर का प्लांट खुद से निकला हुआ था। फ्रेंड्स जो प्लांट खुद से निकलता है ना वो बहुत हेल्दी रहता है। एक भी बार भी हमने इसमें स्प्रे नहीं किया है और देखिए फ्लावरिंग पे आ रहा है। और साथ ही साथ थोड़ा सा बोन मील इसमें दे दिया था और केंचुए तो है ही हमारी मिट्टी में तो बहुत अच्छा इसमें भी फ्रूटिंग आगे तक चल के होगी। मूली को हमने भाजी के हिसाब से भी लगा सकते हैं, लाल भाजी साथ साथ आप धनिया उगा सकते हैं फ्रेंड्स। धनिया तो हमने इस बार अभी एक ही बार बस हार्वेस्ट करा और लगाया। आलू को आसानी से उगा सकते हैं, पत्ता गोभी, ब्रोकली, जिस जिसकी पौध मिल जाए सब सब उगा सकते हैं। और साथ ही साथ हम आपको अपने, हम अपने आप को ये लिक्विड फर्टिलाइज़र का भी अपडेट देते हैं फ्रेंड्स। गोबर खाद ख़त्म होने को आई थी तो हमने सोचा कि चलिए पंद्रह दिन का तो काम अभी ऐसे चल जाएगा लिक्विड फर्टिलाइज़र से। तो फ्रेंड्स जिसके पास भी, अगर आपके पास खाद कम है तो आप लोग गोबर खाद बना सकते हैं। गोबर खाद का लिक्विड फर्टिलाइज़र, साथ में सरसों खली थोड़ी सी थी तो थोड़ी सी डाल लिया, तो गोबर खाद में सिर्फ थोड़ा सा गुड़ डाल के भी बना सकते हैं। एक हफ्ते में रेडी हो जाएगा बस दो तीन दिन में, और उसके बाद हम इसको डाइल्यूट करके देते रहेंगे। तो फ्रेंड जितनी, जितना ज़्यादा आप लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे, जितना ज़्यादा आप लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे उतने अच्छे आपकी प्लांट की हेल्थ भी होगी। तो बस आज की वीडियो में यही छोटे-छोटे कुछ केयर टिप्स थी। और ये वाली बोरी, हाँ एक चीज़ और दिखानी है फ्रेंड्स, हाँ अच्छा याद आ गया, ये देखिए ये भी हमने खाली कर दिया है धनिया का। ये देखिए आप फ्रेंड्स, ये आज हमने इतना सारा इसमें से बंच निकाला है। ये गेंदे के पूरे प्लांट ख़राब हो चुका था, ऊपर ऊपर से नीचे नीचे से कुछ बड्स थी, तो क्या मतलब फ्रेंड्स ये आप देखिए हमने पूरा निकाल दिया है इसको। तो ये पूरा जो उधर पे आपको दिखता था ना, एक मिनट फ्रेंड्स देखिए ये जो आपको इधर पर पूरा दिखता था ऐसे छाया हुआ, ये वो वाला हटा दिया। इसमें भी अब हम बहुत आसानी से मूलियाँ ग्रो करेंगे, तो उसका भी हम आपको अपडेट देंगे। फ्रेंड्स छोटा सा वीडियो था आज का, लेकिन बहुत ही इन्फॉर्मेटिव था। आप भी अभी ये वेजिटेबल्स आराम से ग्रो कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।